हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि बिहार एसआई का जो एग्ज़ाम 23 अगस्त 2020 को आयोजित होने वाला था तो BPSC ने Bihar public service comission ने उस एग्ज़ाम को पोस्टपेंड कर दिया है। तो अब ये एग्ज़ाम कब होगा, नया परीक्षा तिथि क्या होगी, साथ ही एग्ज़ाम को पोस्टपेंड क्यों कर दिया गया, तो इन सारी डिटेल के बारे में जानकारी पाने के लिए आपको वीडियो को अंत तक देखना होगा। साथ ही मेरे चैनल को अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली ऐसी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मैं Bihar public service comission के ऑफिशियल साइट पे हूँ। तो अगर आप इस वेबसाइट पे आके खुद से आप चेक करना चाहते हैं तो इस वेबसाइट का लिंक हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डायरेक्ट वहाँ से क्लिक करेंगे तो इस पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये चार आठ दो हज़ार बीस का नोटिस है कि महत्वपूर्ण सूचना विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत पुलिस अवर निरीक्षक परिचारी सहायक अधीक्षक कारा सीधी भर्ती एवं सहायक अधीक्षक कारा भूतपूर्व सैनिक के रिक्त पदों पर जो परीक्षा होने वाली थी तेईस आठ दो हज़ार बीस को प्रस्तावित मुख्य परीक्षा अगले आदेश तक जो है स्थगित किए जाने के संबंध में नोटिस जारी किया गया है। तो सिंपली इस नोटिस को अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पीडीएफ डाउनलोड होने के लिए आएगी, सिंपली इसे डाउनलोड कर लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार अवर सेवा आयोग के लिए नोटिस जारी किया गया है, जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है एक दो हज़ार उन्नीस। यहाँ से आप देख सकते हैं कि बिहार अवर सेवा आयोग बिहार पटना द्वारा विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत पुलिस अवर निरीक्षक परिचारी सहायक अधीक्षक कारा सीधी भर्ती एवं सहायक अधीक्षक कारा भूतपूर्व सैनिक के रिक्त पदों पर चयन हेतु जो प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थी थे उनकी जो मुख्य परीक्षा कराई जानी थी वो तेईस आठ दो हज़ार बीस को आयोजित होने वाली थी। तो BPSC ने ये डेट पहले कंफर्म किया था कि तेईस अगस्त 2020 को मेंस का एग्ज़ाम कराया जाएगा, परंतु वर्तमान में यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो रीजन था कि वर्तमान में लगाए गए लॉकडाउन के कारण दिनांक तेईस आठ दो हज़ार बीस को प्रस्तावित मुख्य परीक्षा अगले आदेश तक स्थगित की जाती है। तो परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। स्थिति की समीक्षा के पश्चात परीक्षा की अगली तिथि घोष की घोषणा की जाएगी। तो अभी जो है नेक्स्ट जो है डेट कब एग्जाम होगा इसके लिए कोई भी अभी डेट कंफर्म नहीं किया गया है। ड्यू टू कोविड नाइन्टीन इस परीक्षा तिथि को स्थगित कर दिया गया है। जैसे ही न्यू कोई परीक्षा तिथि आती है या बिहार एसआई से संबंधित कोई भी नया अपडेट आता है तो उसके लिए मैं आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो I hope ये जानकारी आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, साथ ही ऐसे ही अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल के साथ आप जुड़ सकते हैं।